नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज World Press Freedom Day है और हम सब जानते हैं कि दुनिया में प्रेस की फ्रीडम यानी मीडिया की आजादी पर सारी सरकारें टेढ़ी निगाह किए हुई हैं। भारत में लगातार इसका सूचकांक गिर रहा है। हम वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में 161 पर गिर गए हैं। लेकिन आज के दिन सबसे बड़ा चेहरा कौन है? हमारे लिए सबसे बड़ा चेहरा है जुलियन असांज। जी हां, जिन्होंने विकीलीक के माध्यम से दुनिया को बताया, दुनिया की पत्रकारिता और कूटनीति को बताया कि किस तरह से अमेरिका साजिशें करता है। और इसके बाद चलेंगे हम आपके साथ यूक्रेन युद्ध की धरती पर। 434 दिन हो चुके हैं यूक्रेन में युद्ध को चलते हुए। आखिर क्या तैयारी है? क्या वाकई यूक्रेन नेटो के साथ मिलकर एक नया ऑफेंसिव यानी युद्ध में बड़े पैमाने पर नए आधुनिक हथियार को लेकर उतरने की तैयारी कर रहा है? इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज World Press Freedom Day है। दुनिया भर में प्रेस की आज़ादी को लेकर अलग-अलग दावे हो रहे हैं, तमाम विश्लेषण सामने आ रहे हैं और आज ही के दिन हम आपके साथ याद करना चाहते हैं जुलियन असांज को। कैसे और क्यों देखा जाए, क्यों अहम है जुलियन असांज को आज याद करना?
देखिए, आपने जो बात कही आज Press Freedom Day दुनिया के लिए है, और ये बात भी सही है। इस वक्त प्रेस फ्रीडम दुनिया के हर कोने पे कुछ ना कुछ खतरे का सामना कर, कर रहा है, जो हमारे यहाँ भी है।
जी, लगातार ग्राफ गिर रहा है, 161 पे हम पहुंच गए हैं वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में।
साफ है। हाँ, पर ये तो एक दूसरे की कंपैरिजन में है, पर अगर सभी गिर रहे हैं तो वो इस इस इंडेक्स में नहीं आता।
हाँ, तुलना में है, इंडेक्स में नहीं आता।
मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया में इस वक्त लगता है प्रेस फ्रीडम ग्राफ नीचे में है, क्योंकि दुनिया की जो इस वक्त टेम्परेचर है जंग को लेकर, खास तौर से यूक्रेन में हो रहा है, हो सकता है ताइवान में शुरू हो, और भी अफ्रीका में बहुत सारे जली रहा है, और अमेरिका फ्रांस जो है एक युद्ध के, मैं नहीं कहूँगा आबोहवा पैदा कर रहे हैं, पर कुछ ना कुछ जंग में वहाँ शामिल है।
सूडान जल ही रहा है। जी।
तो सब जगह पे ये सवाल है अमेरिका में खुद लेके कि प्रेस फ्रीडम का क्या होगा।
जी। जी।
इसमें मैं एक दूसरा पहलू जोड़ना चाहूँगा जुलियन असांज की जो आपने बात कही उसके वजह से, कि पहले जो इस तरह के खुलासा होते थे, वो होते थे कि बहुत सीनियर कोई आदमी है जहाँ पर किसी पद में है, वो बहुत गोपनीय चीज़ जो है, बहुत सीक्रेट चीज़ है, वो पब्लिकली लीक कर देता था।
जी।
तो आप देखेंगे पहले की जो आपका पेंटागन पेपर्स के नाम पे जो हुआ था, उसमें जो लीक हुआ था, उसके पीछे जो ऐसे शख्स थे जो कि काफ़ी सीनियर थे और उन्होंने उसका लीक किया था।
जी। हम्म।
इसके बाद एफबीआई से डीप थ्रोट कह के जो लीक हुआ था, वो भी सीनियर बंदों की ज़रिए हुआ था। उसको तो 40 साल लगा पता, बाद में पता चला कौन था, वो एफबीआई के नंबर टू था।
हम्म। जी।
तो ये सब के जगह पे जुलियन असांज की जो खासियत है कि वो नया टेक्नोलॉजी को समझता था और उसका ये समझ था कि इस वक्त क्योंकि सब कुछ सेंट्रलाइज्ड हो रहा है इंफॉर्मेशन के तौर पे सरकारी हाथ में, विकीलीक्स जैसे एक संस्था बना सकते हैं जहां पर लोग ये खबर हमें दे सकते हैं और इसको हम दुनिया तक पहुंचा सकते हैं। और इसमें मैं तीन बड़े-बड़े चीज़ों की जिक्र करूंगा। एक तो है जो चेल्सी मैनिंग के ज़रिए जो हुआ था, जिसके वजह से हमें इराक वॉर का सही तस्वीर दुनिया के सामने पेश हुआ।
जी। हम्म।
उसमें ऐसे थे इराक वॉर लॉग्स है, अफगानिस्तान के बारे में उसका विवरण था। और तीसरी चीज़ था जो क्या कहते हैं, जो डिप्लोमेटिक केबल्स अमेरिकन एम्बेसीज और सरकार के बीच में चलती थी, उसका खुलासा चेल-, चेल्सी मैनिंग ने किया था, जो कि बहुत सीनियर लोग ने, सीनियर नहीं थे, वो कॉर्पोरल, कॉर्पोरल थे।
हम्म। सब यंग, हाँ, नौजवान, हाँ, नौजवान थे और टेक्नोक्रेट थे, तकनीकी विशेषज्ञ।
हाँ, वो तकनीकी विशेषज्ञ एक हिसाब से आर्मी के थे, पर वो भी नीचे पद में थे, कॉर्प हाँ, बहुत नीचे थे, पर एक्सेस करना, क्योंकि सब कुछ सेंट्रलाइज्ड है, वो एक्सेस कर पाए।
हम्म। हाँ, बहुत नौजवान।
तो एक तो ये था, और अब जानते ही अमेरिकी सरकार उसके पीछे कैसे पड़े।
जी। जी।
और विकीलीक्स निशाने पे उसी वक्त आया कि ये सब खबर जो है दुनिया के सामने विकीलीक्स के जरिए पहुंच रहा है। और विकीलीक्स एक ऐसा तकनीकी संगठन था जिसको वो किसी भी तरह उसको बंद नहीं कर पाए।
हम्म। जी।
उन्होंने उसका रिकग्निशन ख़त्म कर दिया, उसको पैसा नहीं आ सकता है किया, वो वेबसाइट नहीं हायर कर सकता है, स्पेस नहीं कर सकता किया। पर जूलियन का जो संगठन था और जो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर इंटरनेट पे बनाया था, जिसके बारे में हमको नहीं मालूम, तो ऐसे बनाया था कि उसकी अलग-अलग जगह पे सर्वर्स थी जो कि विकीलीक्स को मिरर करता था। तो एक जिसको कहते हैं हाइड्रा हेड, कि जो सौ हेड है उसका कौन सा हेड काटेंगे, अगर काटेंगे भी तो नया हेड कहीं उभर के आएगा।
जी। हम्म। हम्म।
इस तरह करके उसे विकीलीक्स अभी भी उसको अमरीकी सरकार और पूरी यूरोपियन सरकारें पूरी ताकत लगा के बंद नहीं कर पाया।
पूरी तरह से, हाँ।
तो पूरी खबर वहाँ आई।
जी।
इसके बाद स्नोडेन की, स्नोडेन आते हैं, उसकी खबरें जो आप जानते हैं, सीक्रेसी की जो चीज़ है, वो कैसे अमेरिका दुनिया को हैक कर रहा था, सब सरकारों को, इंक्लूडिंग अपने दोस्त मित्र सरकारों को भी।
स्नोडेन आते हैं। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। दोस्तों, हाँ।
तो ये जो चीज़ें तस्वीर उसने पेश की, ये दो बहुत बड़े ऐसे घटना थी जिसके वजह से स्नोडेन को तो खैर आप जानते ही है, उसको अल्टीमेटली हांगकांग पहुँचे, हांगकांग से मॉस्को पहुँचे पहुँचे, वो भी वहाँ पर भी जुलियन असांज की मदद थी।
हम्म।
सैली हैरिसन उसकी बहुत करीबी थे और काफ़ी सीनियर पोजीशन थे विकीलीक्स में, उसको उसने हांगकांग भेजा था उसको मॉस्को पहुँचाने के लिए। तो तीन जो लोग हैं इस वक्त की बहुत ज़रूरी है।
जी, तो इनको आज याद करना बहुत ज़रूरी है।
चेल्सी मैनिंग बाद में जेल में रहे, उसके बाद उसको निकलने निकले, ओबामा ने उसको माफ़ माफ़ भी कर दिया था कुछ कुछ साल जेल के बाद।
हम्म। जी। हम्म। जुलियन असांज अभी जेल में है चार साल से।
जूलियन असांज सबसे बड़ा टारगेट है, क्योंकि बिना जूलियन असांज के विकीलीक्स स्थापित किए हुए स्नोडेन और चेल्सी मैनिंग इस तरह आम दुनिया में पहुँच नहीं पाते।
जी।
और विकीलीक्स में और ख़ास जो है उसमें एक ऐसा उसने उसने खबर दिया है कि सीआईए ने उसकी क्या क्या हैक्स है उसकी भी विवरण इसके बाद में विकीलीक्स में मिलता है।
जी। जी। मैं खाली एक बार दर्शकों को ये भी याद दिलाऊँगी कि दरअसल विकीलीक्स के ज़रिए ये पता चला, प्रमाण मिले, मतलब पता चलना अलग बात है, लेकिन यहाँ पे प्रमाण उन्होंने दुनिया के सामने पेश किया कि अमेरिका किस तरह से सर्विलांस करता है, किस तरह से हस्तक्षेप करता है, और युद्ध क्राइम जो हैं उनको भी एक जगह उसने पेश किया कि अमेरिका जो झूठ फैला रहा था इराक को लेकर, अफगानिस्तान को लेकर, बाकी डिप्लोमेटिक रिलेशंस को लेकर, वो कितने बॉसी थे, कितने एक तरफा थे, ये सारी चीजें प्रमाण के साथ, मतलब उन्हीं की चीजें थी, यहाँ हमारा आपका कहना नहीं, वो प्रमाण है जिसको वो डिनाई भी नहीं कर सकते क्योंकि उन्हीं के केबल्स थे वो।
बिल्कुल। और वो आप जो अच्छे वो आपने जिक्र किया इराक के बारे में, वो बगदाद के ऊपर से जो तस्वीरें अमरीकी प्लेन ले रही थी, किस तरह से जर्नलिस्ट, दो जर्नलिस्ट को अमेरिकन सोल्जर्स ने बगदाद में मारा था और बच्चों को मारा था गाड़ी में।
जी। हम्म।
तो ये जो इराक वॉर की जो तस्वीर, क्रूरता, और वही एक पहला पहला विकीलीक का बगदाद वॉर का निकला था।
सारी क्रूरता, मतलब भीषण क्रूरता है। केबल था, हाँ, निकला था।
इसके बाद इराक वॉर लॉग्स उसने पेश की थी।
जी।
तो उससे साफ हो गया था जंग कहाँ जा रहा है और कितनी झूठ कही जा रही है कि हम तो कोई वॉर क्राइम्स नहीं करते, हम तो एकदम साफ सुथरे हैं, वॉर क्राइम सब सद्दाम ही करता था, फला, फलाना धमाका जो भी।
हम्म। हम्म। और इसने पत्रकारिता को भी एक दूसरा आस्पेक्ट दिया, एक दूसरा परिप्रेक्ष्य दिया कि आप जो खबरें दिखा रहे हैं सौजन्य अमेरिका या सौजन्य वो लोग, वो ताकतें जो युद्ध कर रही हैं, वो कितनी गलत हैं।
ये तो बिल्कुल सही कहा आपने, पर इसके साथ साथ मैं जोड़ना चाहूँगा कि आज के तकनीकी दुनिया में कैसे ऐसे न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस इन चीज़ों को पेश कर सकता है और कैसे टेक्नोलॉजी इन चीज़ों को एक तरफ़ अमेरिका क्या कर रहा है और एक तरफ़ पत्रकारिता करने के लिए अगर आप चाहते तो आप क्या कर सकते हो, दोनों पहलू आपके सामने रख दिया। और Assange देख लीजिए 12 से लेकर 19 तक वो इक्वाडोर एम्बेसी में बंद थे।
बंद थे, कैदी थे तकरीबन।
वो वो बरामदा में या छत पे भी नहीं जाते थे क्योंकि गोली मारने की बाहर से उनका डर था कि गोली मार गोली मार देगा। और ये संभावना कोई ये नहीं है, ऐसी नहीं थी, निर्मूल थी।
जी, ये आशंका ऐसी नहीं थी कि बस निर्मूल थी।
दूसरी बात ये था, इसके बाद चार साल बेलमार्श प्रिजन में रहे इंग्लैंड के, और जबकि उस पर आइसोलेशन में रहे, और जो कहा जाता है कि उनकी मेंटल हालत जिस तरह से उनके अत्याचार हुआ है बेलमार्श प्रिजन के आइसोलेशन में रख के बहुत सारे चीज़ों के ज़रिए, तो उसके वजह से उनकी हालत इस वक्त मेंटल हालत ख़राब है कि लोगों से मिलना जुलना ये भी संभव नहीं है।
हम्म। जी।
तो एक आदमी को कैसे तोड़ा तोड़ने की कोशिश हो रही है राष्ट्र के तरफ़ से अमेरिका और ब्रिटेन। मैं आज Assange का पूरा केस के बारे में नहीं जा रहा हूँ, वो ये है कि हमारे खिलाफ अगर आप ये करोगे तो हम आपको ख़त्म कर देंगे, ख़त्म कर देंगे।
हम्म। तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं और आपको हाँ।
तो ये ये एक कहने की है।
जी जी।
देखिए, ये एक फ़र्क पड़ा है कि इस तरह की जो आघात कह सकते हैं, हिट कर सकते हैं इंपीरियलिज्म को तकनीकी ज़रिए से, वो Assange ने ये खतरा दुनिया उनके सामने पेश कर दी। और आप देख ही सकते हैं 21 साल के एक टक्सेरा वो एक डिस्कॉर ग्रुप में अपना क्या कहेंगे, अपना महत्व दिखाने के लिए और डॉक्यूमेंट शेयर कर रहा था, और वो भी आज के तारीख पे एक बहुत बड़ा लीक मानी जा रही है।
जी। लीक माना जा रहा है। जी।
तो ये तकनीकी जो विकास हुई है जिसके ज़रिए हमको हमारी हर चीज़ को सरकारें निगाह रख सकते हैं, उसके साथ साथ उसकी कार्ड भी तैयार हो रहा है, लीक्स भी इस पैमाने पर।
जी। कि सरकार सरकार पर भी निगाह रखी जा सकती है और World Press Freedom Day पे बहुत ज़रूरी है कि Assange और आ, उनके जैसे जो लोग हैं जो पत्रकारिता के दूसरे आयाम ला रहे हैं उनको हम याद करें। प्रबीर, अब हम चलेंगे यूक्रेन युद्ध की तरफ। हम देख रहे हैं 434 दिन हो चुके हैं इस युद्ध को चलते हुए। अलग अलग ढंग के दावे हैं, दोनों पक्ष दावे हैं, दोनों तरफ से युद्ध चल रहे हैं, कहीं से ड्रोन आता है, कहीं से मिसाइल आती है। पूरे मीडिया में इसे लेकर अलग अलग दावे चल रहे हैं। आप ये बताइए, इन दावों के बीच हम इस इलाके को कैसे देखें?
पहली बात तो जंग कौन कर रहा है, जो हमारा मुख्य सवाल हमेशा रहता है कि इस जंग में जो दो साइड्स आप समझते हैं है वो नेटो और रूस है।
जी। जी। जी।
यूक्रेन युद्ध स्थल है, साफ है।
हाँ, ये ये हम शुरू से कहते आ रहे हैं।
हाँ, साफ है आज के तारीख पे कि पूरे जो विवरण हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या अस्त्र आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, जिसकी ऊपर से अब कैसे आपको सैटेलाइट से कैसे इसको लिंक करें, ये सब अब साफ हो चुका है। इसमें कोई रंग ढक की बात नहीं है।
जी।
पैसा यूक्रेन का बजट इस वक्त अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के जरिए चल रहा है, वो भी साफ है। तो जंग का जो स्वरूप है वो हमारे सामने है कि नेटो और रूस की टकराव, जो बहुत पहले से रूस कहते आया है कि नेटो का जो ईस्टवर्ड एक्सपेंशन है वो जा रहा है, हमारे लिए खतरा है।
हम्म। हाँ, उस तरफ जो जा रहे हैं। हम्म।
और हम पहले डिस्कस भी कर चुके हैं, यहाँ से यूक्रेन से अगर हम देखें तो मॉस्को का डिस्टेंस करीब 500-600 किलोमीटर है। तो ये उनके लिए पहले से ही उन्होंने कहा था कि हम बर्दाश्त नहीं करेंगे नेटो का इस तरह के ईस्टवर्ड मार्च। और ये भी साफ है युद्ध से कि इस वक्त युद्ध यूक्रेन जमीन है, पर लड़ाई पूरे दुनिया के स्तर पे हो रहा है।
जी। हम्म। जी।
और उसमें मुख्य जो क्या कहूँगा अस्त्र है अमेरिका का, वो फाइनेंशियल सैंक्शंस रहे हैं।
हम्म।
और उनका ये था कि जंग शुरू होगा, फाइनेंशियल सैंक्शंस रूस पर लगाएंगे और उसके इकोनॉमी रह जाएगा और वो आत्मसमर्पण कर देगा तो हम जीत जाएंगे।
जी। रूस टूट जाएगा। हम्म। जी।
पर ये नहीं सोचा था कि ये नहीं होगा और रूस के पास इतना क्षमता है क्योंकि सैंक्शन उन पे बहुत पहले से है।
हम्म।
पर रूस का फाइनेंशियल सैंक्शंस इसीलिए मुश्किल है कि खाने का चीज, फर्टिलाइजर, तेल, कोयला, ऊर्जा, ये सब मुख्य चीज अभी भी रूस से आता है।
जी।
और वो अंदरूनी तरफ से तरी जो स्थिति है आत्मनिर्भर है, तो वो उनका सैंक्शंस फेल कर चुका है।
मतलब आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर राष्ट्र है वो।
और अभी रूबल जो है वो actually one of the best performing currencies पिछले साल रहा।
हम्म। जी।
तो ये जो फेलियर है इसके वजह से जंग जो है लंबा चल रहा है। और जब इतना लंबा जंग चला, 434 दिन आपने कहा, उसमें दो चीजें साफ है कि रूस की इस जंग को मेंटेन करने के लिए गोला बारूद, जो टैंक्स और भी चीजें वो खुद की मैन्युफैक्चर करते हैं, उसके लिए किसी पर वो निर्भरशील नहीं है।
जी। जी।
यूक्रेन पूरी तरह से अमेरिका से ले रहा है, यूरोपियन यूनियन से ले रहा है। पर सबसे बड़ी बात जो अमेरिका के लिए हुआ है या यूरोपियन यूनियन नेटो के लिए हुआ है कि वो इराक वॉर, अफगानिस्तान वॉर लड़ के उनका ये दृष्टि दृष्टि नहीं था कि एक बराबर की शक्ति के साथ टक्कर होगा तो क्या हमारा इंडस्ट्रियल कैपेसिटी है उसको मीट करने के लिए नहीं, और वो लग रहा है Ukraine का लंबा खींचेगा।
हाँ।
तो ये चीज़ें अमेरिका के सामने है कि इतने दिन तक वो सामान वो दे पाएँगे, मुहैया करा पाएँगे।
कैसे कैसे मुहैया करा पाएँगे? जी।
और इसीलिए उनको लगता है कि ये Ukraine में एक दांव अभी चालना है जिसके ज़रिए वो एक कोशिश कर सकते हैं कि अगर यहाँ पर अटैक हो, इस एक्सिस में कहीं अटैक हो, तो तब क्या होगा कि ये जो
हम्म। हम्म। जी। ये इलाका अभी हम दर्शकों को बता दें कि रूस के कंट्रोल वाला इलाका है, ये वाला पूरा इलाका है,
हाँ, ये जो डार्क ब्राउन इलाका है रूस के कंट्रोल डॉनबास रीजन का पार्ट है।
डॉनबास रीजन। जी।
तो यहाँ पर जो है एक लैंड ब्रिज जो है क्राइमिया तक चली जाती है, रूस की यहाँ से अब क्राइमिया की कनेक्शन होती है। यहाँ पर जिसको कहते हैं कर्श ब्रिज है, जो नाजुक है, उसको गिरा देना शायद आसान भी है, इतना कठिन नहीं है, पर इस लैंड ब्रिज को मेंटेन अगर कर लेते हैं तो क्रीमिया को अलग नहीं कर, कर सकते।
जी। हम्म।
और ब्लैक सी, ये जो समुंदर है, इसकी लड़ाई वो क्राइमिया से जुड़ी हुई है कि ब्लैक सी अगर क्राइमिया का सेवास्टोपोल नेवल बेस है रूस के पास नहीं रहता तो ब्लैक सी उनका एक्सेस नहीं होगा।
जी। हम्म।
अब ब्लैक सी का एक्सेस अगर ख़त्म हो जाता है तो मेडिटेरेनियन अटलांटिक ओशन में भी उनका जाना मुश्किल पड़ जाएगा। नॉर्दर्न रूट है उसके लिए, पर वो बर्फ़ से जमी होती है, छः सात महीना काफ़ी बर्फ़ होता है, तो वो आसान नहीं है।
जी। जी। हम्म।
तो इसलिए एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस क्राइमिया की है। तो लगता है वो Ukraine का दांव ही है अभी कि इस इलाके में अटैक करके अगर हम इसको अलग कर सकते हैं, इसके बाद रूस जो है बैकफुट पे हो जाएगा, तब जाके बातचीत भी कर सकते हैं, पर एक कम से कम हमारी एक बड़ी जीत हासिल हो जाएगी।
हम्म। हम्म। जीत हो जाएगी। हम्म।
तो लगता है कि ये इसका संभावना है।
हाँ, और बखमुत में चल ही रहा है संघर्ष।
पर देखिए बखमुत में लड़ाई तो चली रही है, लगातार वहां दोनों तरफ मर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लगता है कि Ukraine वहां पर पूरी ताकत लगाई हुई है कि बखमुत हम उसको आगे आने नहीं देंगे।
हम्म। नहीं देंगे और वो बीच-बीच में खबरें भी आती हैं कि इतना रूस के पास जो कब्जे में था वो इधर चला गया, वो उधर चला गया।
हाँ, वो नाइन टेंथ ऑफ बखमुत इस वक्त रूस के हाथ में सभी मान रहे हैं। 95 है, 98 है, 90, 90 है, उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ।
जी।
पर बखमुत अगर गिर जाता है तो इस तरह से जो कह सकते हैं रूस का समय पहुंच एक डीप थ्रस्ट हो सकता है, क्योंकि इस इलाका जो है ना, ये काफ़ी क्या कहेंगे, इस इलाका बहुत डीप डिफेंसिव बैरियर्स है, जो चौदह हज़ार चौदह से लेकर 2022 तक नेटो और Ukraine मिलकर बनाया है।
अंदर अंदर पहुँच जाएगा। हम्म। हम्म। Ukraine ने मिलके यहाँ पे लगाया था पूरा का पूरा।
तो फ्रंटल अटैक जो है इधर से करना मुश्किल है कि ये लाइन तोड़ने के लिए उनको एक साल से ज़्यादा लग गया।
हम्म। हम्म।
अगर ये तोड़ते हैं तो यहाँ या इधर जाने की संभावना बढ़ता है, पर वो इस चीज़ को नहीं देख रहे हैं इस वक्त।
हम्म।
उनकी निगाह हमें जो लगता है, दोनों की निगाह रूस की और नेटो की भी इस एक्सिस में अटैक की है।
रूस की निगाह। हम्म।
तो बखमुत पे अगर लड़ाई चलता है तो रूस का इतना चिंता नहीं है, ये भी सही है।
हम्म। और दिखाई दे रहा है कि तमाम फ़ोन पे बात होने के बावजूद कोई शांति की आ, सूरत तो ज़्यादा नज़र नहीं आ रही, क्योंकि बीच में जब चीन और चीन के शी जिनपिंग ने बात की थी Ukraine के राष्ट्रपति से, जेलेंस्की से, तो लग रहा था कि कोई हो सकता है राह निकले, लेकिन फिर युद्ध तो तेज पकड़ लिया।
देखिए, ये जो है सिर्फ बैकड्रॉप है, बातचीत क्या कहेंगे ग्रीन रूम में कुछ हो रही है, पर रंगमंच तो यहाँ है इस वक्त। जब तक ये प्ले खत्म नहीं हो जाएगा, इस प्ले का इस अध्याय खत्म नहीं हो जाएगा, तब तक रंगमंच की जो बात पीछे हो रही है ग्रीन रूम में, वो हमारे सामने नहीं आएगी।
जी। जी।
तो मेरे ख्याल से वो चीज़ें अभी ताक में नहीं है, डीप फ्रीज में नहीं है, बातचीत हो रही है कि अगर फेल होता तो क्या करेंगे, तो उसके लिए तो शायद इसके लिए क्या कहेंगे एक बैकडोर खोलने की सोच है, खुला रहे दरवाजा नहीं, कम से कम एक विंडो तो खुला रहे ताकि खिड़की खुल जाए।
क्या करते हैं? एक एक दरवाजा खुला रहे ताकि बातचीत चलती रहे, खिड़की खुल जाए।
तो मेरे ख्याल से चीन और ज़ेलेंस्की की वार्ता को एक खिड़की के रूप में देखना चाहिए। पर इस वक्त रणभूमि जो है वो Ukraine है और डॉनबास के इस इलाके उसका रणभूमि है। और क्या यहाँ लड़ाई होगी या सब कुछ भवकी है, कुछ नहीं होगा, या रूस हारेगा या Ukraine हारेगा, ये भविष्यवाणी।
जी। ये सब तो ये सब भविष्यवाणियां हैं जो हम करते नहीं और जो लोग देख ही लेंगे कि अगर ऐसा होगा तो।
हाँ, और जो करते हैं उसमें भी लगता है आधे गलत निकलते हैं किसी भी भविष्यवाणी में, तो इसीलिए देखना पड़ेगा होता क्या है।
<laughs> जी।
पर इस वक्त जंग का जो स्थिति है उसको देखते मुझे नहीं लगता कि बड़े पैमाने पे स्टेटस को बदलने वाला है।
जरूर।
ये ज़रूर है कि डॉन बखमुत में जो है वो रूस के हाथ में चला जाएगा, उसमें थोड़ा सा फर्क तो पड़ेगा, डॉनबास का रास्ता थोड़ा सा खुलेगा, पर इसमें कोई दो राय नहीं, अगर इस ये लड़ाई कंटिन्यू करेगा Ukraine और रूस दोनों को काफ़ी नुकसान होगा, जन और जनमाल का काफ़ी नुकसान होगा दोनों।
जी। जी। दोनों। तो इस पे हम नज़र बनाए रखेंगे और दर्शकों को बताते रहेंगे कि जो रणभूमि है और जो ग्रीन रूम है जहाँ पे कुछ खिड़कियाँ खुल रही हैं, इन दोनों के बीच कोई रिश्ता बन रहा है कि नहीं। शुक्रिया प्रबीर।
दोस्तों, आज World Press Freedom Day है और आज सबसे बड़ा चेहरा जो अंतर्राष्ट्रीय फलक पे याद आता है, जो याद किया जाना चाहिए, वह है जुलियन असांज का। जुलियन असांज ने जिस तरह से पूरी निर्भीकता के साथ अपने जान को जोखिम में डालकर सच को सामने रखा, विकीलीक्स के माध्यम से दुनिया को बताया कि साजिशें किस तरह से रची जाती हैं, किस तरह से इराक, अफगानिस्तान और बाकी डिप्लोमेटिक देशों के बीच अमेरिका साजिशें करता है, इसका प्रमाण पेश किया और उसकी कीमत बहुत तगड़ी चुका रहे हैं जुलियन असांज। आज का दिन जब हम बात करते हैं Press Freedom Day की, उस दिन जुलियन असांज की फ्रीडम, उनकी आज़ादी की भी बात करना बेहद ज़रूरी है।